नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक में सबसे पहले बात करेंगे अवसंरचना क्षेत्र की। भारत का प्रथम मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क यानी एमएमएलपी असम के जोगी घोपा में स्थापित किया जाएगा। एमएमएलपी लॉजिस्टिक पार्क का एक परिष्कृत रूप है। इसमें रेल सड़क आधारित परिवहन के अलावा विभिन्न मूल्यवर्धित सेवाएं उपलब्ध कराई जाती हैं। इस मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क को भारतमाला परियोजना के तहत विकसित किया जाएगा और ये पार्क लोगों को प्रत्यक्ष हवाई, सड़क, रेल और जलमार्ग संपर्क प्रदान करेगा। इससे पहले वर्ष 2017 में देश भर में 35 एमएमएलपीज विकसित करने के लिए एक कार्यक्रम आरंभ किया गया था। प्रारूप राष्ट्रीय लॉजिस्टिक नीति में भी एमएमएलपीज के विकास पर बल दिया गया है। सामरिक स्थलों पर एमएमएलपीज का विकास भारत में लॉजिस्टिक लागत को तर्कसंगत बनाने में सहायता करेगा और इसकी प्रतिस्पर्धात्मकता में भी सुधार करेगा। देश में लॉजिस्टिक्स लागत सकल घरेलू उत्पाद का लगभग 13 से 14 प्रतिशत है, जो 7-8 प्रतिशत के वैश्विक मापदंड से बहुत अधिक है। आइए अब जानते हैं उच्च लॉजिस्टिक्स लागत के कारण। भारत में 60 प्रतिशत माल ढुलाई सड़क मार्ग से होती है, जो कई विकसित अर्थव्यवस्थाओं की तुलना में बहुत ज्यादा है। अविकसित सामग्री प्रबंधन अवसंरचना दूसरी मुख्य समस्या है। टोल संग्रह, अंतर्राज्यीय माल आवाजाही आदि से संबंधित प्रक्रियात्मक जटिलताएं भी मौजूद हैं। मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क्स के लाभों की बात करें तो ये पार्क्स निर्बाध मल्टी मॉडल माल स्थानांतरण को सक्षम बनाए रखने की दिशा में आधारभूत अवसंरचना को स्थापित करने में सहायता कर सकते हैं। ये मशीनीकृत भंडार गृह और कोल्ड स्टोरेज जैसे विशेष भंडारण समाधान को स्थापित करने में भी सहायक हो सकते हैं। ये मूल्यवर्धित सेवाओं जैसे सीमा शुल्क समाशोधन, परीक्षण सुविधाओं और भंडारण प्रबंधन सेवाओं के संदर्भ में सहायता प्रदान कर सकते हैं। यहाँ अंतिम चरण की विनिर्माण गतिविधियां जैसे श्रेणीकरण, पृथक्करण, लेबलिंग, पैकेजिंग आदि संपन्न की जा सकती है। भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका इस महीने के अंत में आयोजित होने वाले टू प्लस टू वार्ता के दौरान बेका पर हस्ताक्षर करने की अपेक्षा कर रहे हैं। बुनियादी विनिमय और सहयोग समझौता यानी BECA, basic exchange and cooperation agreement, ये भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा हस्ताक्षरित किए जाने वाला चौथा मौलिक समझौता होगा। संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा अपने रक्षा सहयोगियों के साथ चार मौलिक समझौते किए गए हैं। आइए एक एक करके इनको समझते हैं। पहला समझौता है भू स्थानिक आसूचना के लिए बुनियादी विनिमय और सहयोग समझौता यानी BECA for geo spatial intelligence. BECA Bharat और अमेरिकी नौसेनाओं को एक दूसरे के साथ भूस्थानिक और उपग्रह द्वारा प्रेषित डेटा को साझा करने की अनुमति प्रदान करेगा। ये भारत को अमेरिका की उन्नत भूस्थानिक आसूचना का उपयोग करने और मिसाइलों एवं सशस्त्र ड्रोन जैसी स्वचालित प्रणालियों और हथियारों की सटीकता को बढ़ाने में सक्षम बनाएगा। हालांकि इस पर हस्ताक्षर होना अभी बाकी है। दूसरा समझौता है logistics exchange memorandum of agreement LEMOA. ये दोनों देशों की सेनाओं को आपूर्ति और मरम्मत के लिए एक दूसरे की सुविधाओं तक पहुंच प्रदान करता है। लिमोआ किसी पक्ष के लिए लॉजिस्टिक समर्थन को स्वचालित या अनिवार्य नहीं बनाता है और इसमें सैन्य अड्डों के उपयोग की अनुमति देना भी शामिल नहीं है। इसके प्रत्येक मामले में अलग से स्वीकृति लेने की आवश्यकता होती है। इस पर वर्ष 2016 में हस्ताक्षर किए गए थे। तीसरा समझौता संचार संगतता और सुरक्षा समझौता यानी कोमकासा है। कोमकासा संचार और सूचना सुरक्षा समझौता ज्ञापन यानी सिस्मोआ का एक भारत विशिष्ट संस्करण है। कोमकासा भारत को सी सेवनटीन, सी वन थर्टी और पी एट आईज जैसे अमेरिकी मूल के सैन्य प्लेटफॉर्म्स के लिए कूटबद्ध संचार स्थापित करने की अनुमति प्रदान करता है। इस पर वर्ष 2018 में हस्ताक्षर किए गए थे। और चौथा समझौता है सैन्य सूचनाओं की सामान्य सुरक्षा समझौता general security of military information agreement यानी G S O M I A. ये भारत और अमेरिका के बीच अधिक से अधिक आसूचना साझाकरण प्रयासों को बढ़ावा देता है। हाल ही में G S O M I A के लिए दोनों देशों ने औद्योगिक सुरक्षा अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। औद्योगिक सुरक्षा अनुबंध अमेरिकी और भारतीय रक्षा उद्योगों के बीच गोपनीय सैन्य सूचनाओं के आदान प्रदान और संरक्षण के लिए एक ढांचा प्रदान करता है। G S O M I A के तहत सरकारी अधिकारियों के बीच ऐसी सूचनाओं का विनिमय किया जाता है। इस पर वर्ष 2002 में हस्ताक्षर किए गए थे। अगली खबर निर्वाचन क्षेत्र से संबंधित है। केंद्र सरकार ने लोकसभा और विधानसभा निर्वाचनों में चुनावी व्यय सीमा में 10% बढ़ोतरी के लिए निर्वाचन आयोग के प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान कर दी है। हाल ही में विधि और न्याय मंत्रालय ने निर्वाचन आयोग के परामर्श से निर्वाचनों के संचालन नियम 1961 में संशोधन करके व्यय सीमा में वृद्धि करने की अनुमति प्रदान की है। निर्वाचन आयोग द्वारा ये अनुशंसा महामारी के दौरान आरोपित किए गए प्रतिबंधों के तहत की गई है। ये संशोधित नियम तब तक लागू रहेंगे जब तक कि केंद्र सरकार इनकी अधिसूचना को निरसित नहीं कर देती। लोकसभा और विधानसभा के निर्वाचनों के लिए वर्तमान व्यय सीमा राज्यों के आधार पर अलग अलग निर्धारित की गई है। सभी व्ययों के लिए एक सीमा निर्धारित की गई है, जैसे प्रकाशित सामग्री और इलेक्ट्रॉनिक विज्ञापन, इसमें सोशल मीडिया अकाउंट्स, सार्वजनिक बैठकें आदि भी शामिल हैं। यदि कोई उम्मीदवार निर्धारित सीमा से ज्यादा व्यय करता है तो इसे निर्वाचनों के संचालन नियम 1961 के नियम 90 के उल्लंघन के रूप में देखा जाएगा और लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा एक सौ तेईस छह के तहत भ्रष्ट आचरण माना जाता है। निर्वाचन के खर्च की निगरानी जिला अधिकारियों द्वारा की जाती है। चुनाव अभियान व्यय पर सीमा चुनाव लड़ने वाले सभी लोगों को एक समान अवसर प्रदान करने में सहयोग करती है।
अगली खबर कृषि क्षेत्र से संबंधित है। पंजाब विधानसभा ने केंद्र सरकार के कृषि कानूनों के प्रत्युत्तर में तीन विधेयकों को स्वीकृति प्रदान की है। पंजाब सरकार ने केंद्रीय कानून की मूल संरचना को अपनाते हुए तीन कृषि कानूनों में किसानों को सुरक्षा प्रदान करने वाले अतिरिक्त प्रावधानों को शामिल किया है। आइए अब जानते हैं पंजाब के विधेयकों की मुख्य विशेषताएं। ये विधेयक पंजाब सरकार को राज्य में कहीं भी तथा किसी भी रूप में किसानों की उपज खरीदने के लिए निजी संस्थाओं पर शुल्क आरोपित करने का अधिकार प्रदान करते हैं। इससे संपूर्ण राज्य में मंडी प्रणाली के विस्तार में सहायता प्राप्त होगी। ये विधेयक आवश्यक वस्तुओं को विनियमित करने और कृषि उत्पादों पर संग्रह सीमा को लागू करने के लिए राज्य की शक्ति को पुनर्स्थापित करते हैं। केंद्रीय कानून केंद्र को कुछ खाद्य पदार्थों जैसे अनाज, दाल, आलू, प्याज और खाद्य तिलहन की आपूर्ति को केवल युद्ध, अकाल, गंभीर प्राकृतिक आपदा और असाधारण मूल्य वृद्धि जैसी परिस्थितियों में नियंत्रित करने का अधिकार प्रदान करते हैं। ये विधेयक किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य से कम मूल्य पर अपनी उपज को बेचने के लिए बाध्य करने को दंडनीय बनाते हैं। आइए अब जानते हैं कुछ संक्षिप्त किंतु महत्वपूर्ण खबरों के बारे में। एससीओ स्टार्टअप मंच 27 अक्टूबर को प्रथम शंघाई सहयोग संगठन स्टार्टअप मंच का शुभारंभ किया गया। ये मंच एससीओ सदस्य राष्ट्रों के बीच बहुपक्षीय सहयोग और भागीदारी के लिए उनके स्टार्टअप पारिस्थितिकी तंत्र को सामूहिक रूप से विकसित करने और अधिक बेहतर बनाने के लिए आधार प्रदान करेगा। ये एससीओ सदस्य राष्ट्रों में स्टार्टअप पारिस्थितिकी तंत्र की सांस्कृतिक और आर्थिक विशेषताओं को समझने में सहायता करेगा। एससीओ में वर्तमान में आठ सदस्य देश हैं, जिनमें चीन, भारत, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, पाकिस्तान, ताजिकिस्तान और उज्बेकिस्तान शामिल हैं। कालेश्वरम लिफ्ट सिंचाई परियोजना। हाल ही में राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण ने माना है कि केएलआईपी को प्रदान की गई पूर्वव्यापी यानी भूतलक्षी प्रभाव से युक्त पर्यावरणीय स्वीकृति कानूनी आवश्यकताओं का उल्लंघन करती है। तेलंगाना में गोदावरी नदी पर स्थित केएलआईपी परियोजना विश्व की सबसे बड़ी बहुचरणीय और बहुउद्देशीय लिफ्ट सिंचाई परियोजना होगी। लिफ्ट सिंचाई पद्धति में जल का प्राकृतिक प्रवाह द्वारा परिवहन की बजाय पंप या अन्य यांत्रिक साधनों का उपयोग करके परिवहन किया जाता है। इसमें पशु, ईंधन आधारित या विद्युत शक्ति के माध्यम से बाह्य ऊर्जा की आवश्यकता होती है। लिफ्ट सिंचाई के कई लाभ हैं, जैसे न्यूनतम भूमि अधिग्रहण की समस्या और जल की कम हानि। वेसल ट्रैफिक सेवाएं और वेसल्स ट्रैफिक मॉनिटरिंग सिस्टम। हाल ही में पोत परिवहन मंत्रालय द्वारा वीटीएस और वीटीएमएस के लिए एक स्वदेशी सॉफ्टवेयर समाधान का ई शुभारंभ किया गया है। ये इस मुद्दे पर विदेशी मुद्रा के व्यय को कम करेगा और वीटीएस सॉफ्टवेयर के लिए विदेशी समर्थन पर निर्भरता को भी कम करेगा। वीटीएस और वीटीएमएस सॉफ्टवेयर बंदरगाह या जलमार्ग पर पोत की स्थिति, अन्य यातायात की अवस्था या मौसम संबंधी खतरे की चेतावनी और यातायात के व्यापक प्रबंधन को निर्धारित करता है। वेसल्स ट्रैफिक मॉनिटरिंग सिस्टम अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन convention safety of life at sea SOLAS के तहत अनिवार्य है।
अल्दाबा की प्रवाल भित्तियाँ। अल्दाबा सेशेल्स में स्थित एक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है, जो हिंद महासागरीय क्षेत्र में अवस्थित है। ये स्थानिक विशाल अल्दाबा कछुओं की आश्रय स्थली है। नेचर पत्रिका में प्रकाशित एक नए शोध से ये पता चला है कि गर्मी के दबाव को सहन करने के कारण वर्ष 2015 से 16 में हुए विरंजन की घटना के बाद अल्दाबा एटॉल अपनी पूर्व अवस्था को तीव्रता से पुनः प्राप्त कर रहा है। मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज। हाल ही में टोसिलिजुमैब, जो गठिया रोग की एक दवा है, इसे कुछ अस्पतालों में भर्ती कोविड 19 रोग में उपचार में प्रयोग किया गया है। टोसिलिजुमैब मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज नामक औषधि के एक वर्ग से संबंधित है। मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज मानव निर्मित प्रोटीन है, जो प्रतिरक्षा प्रणाली में मानवीय एंटीबॉडीज की तरह कार्य करते हैं। इसे समान प्रतिरक्षा कोशिकाओं द्वारा निर्मित किया जाता है, जिसमें विशिष्ट मूल कोशिका के सभी क्लोन शामिल होते हैं। एंटीबॉडीज ऐसे प्रोटीन होते हैं जिन्हें रोगजनकों से संघर्ष करने के लिए शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली द्वारा प्राकृतिक रूप से निर्मित किया जाता है। मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज में अधिक क्षमता होती है क्योंकि वे एकल स्वस्थ हो चुकी कोशिका से व्युत्पन्न होते हैं और इनकी एक लक्षित प्रतिक्रिया होती है। मृदा संचारित कृमि संक्रमण एसटीएच। एसटीएच जिसे आंतों के परजीवी कृमि संक्रमण के रूप में जाना जाता है, सर्वाधिक निर्धन और वंचित समुदाय को अत्यधिक प्रभावित करता है। संक्रमित बच्चे पोषण की दृष्टि से तथा शारीरिक रूप से दुर्बल होते हैं। लोगों को संक्रमित करने वाली इसकी प्रमुख प्रजातियां हैं गोल कृमि, विपवर्म और हुकवर्म। इनका प्रसार मानव मल में मौजूद कृमियों के अंडों द्वारा होता है, जो परिणाम स्वरूप उन क्षेत्रों में मृदा को दूषित करते हैं जहां स्वच्छता निम्न स्तरीय होती है। हाल ही में चौदह राज्यों द्वारा कृमि प्रसार में कमी की सूचना प्रदान की गई है। वर्ष 2015 में देश के प्रत्येक बच्चे को कृमि संक्रमण से राहत प्रदान करने के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस की शुरुआत की थी। Stand off anti tank missile यानी सेंट मिसाइल। भारत ने एकीकृत परीक्षण रेंज में एक रूफटॉप प्रमोचक यान से वायु से सतह पर मार करने वाली सेंट मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। सेंट मिसाइल एक उन्नत नोड माउंटेड सीकर से सुसज्जित हेलीकॉप्टर से प्रक्षेपित किए जाने वाले नाग मिसाइल का उन्नत संस्करण है। इसे भारतीय वायुसेना के लिए रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ द्वारा विकसित किया गया है। इसमें lock on after launch, lock on before launch दोनों क्षमताएं शामिल होंगी। बैंडिकूट रोबोट। हाल ही में ग्रेटर मोहाली क्षेत्र विकास प्राधिकरण ने सफाई के लिए बैंडिकूट नामक रोबोट को अपने साधनों में शामिल किया है, जो शहर के सीवर मैनहोल की सफाई में सहायता करेंगे। ये रोबोट किसी भी प्रकार के सीवर मैनहोल की सफाई में सक्षम है। इस रोबोट में दो प्रमुख इकाइयां संलग्न हैं, जिसमें एक स्टैंड इकाई और एक रोबोटिक ड्रोन इकाई शामिल है। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।